Hello guys, welcome to my channel, my name is Harric और आप देख रहे हो A Harric production. सो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आप Harric Productions को इंस्टाग्राम फॉलो नहीं करें तो जाइए Harric Productions को इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए, वहाँ पर भी बहुत सारी अपडेट्स आपको मिलती रही है। सो गाइस, अब तक की क्लासों में हमने सीखा कि डिनोइज कैसे करते हैं, रैक 709, रैक 2020 को किस तरीके से अप्लाई करते हैं, कलर स्पेस को, गामा के बारे में हमने थोड़ा सा सीखा था और कलर ग्रेडिंग भी सीखा था। तो फाइनली हम बहुत कुछ इस एपिसोड में सीख चुके हैं। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ रहा हो। और आज जो हम बात करने वाले हैं गाइस, वो हम बात करने वाले हैं कि DaVinci के अंदर जो OPEN FX इफेक्ट्स हैं उनको किस तरीके से यूज़ करते हैं, उनका क्या क्या रोल है। मैंने कुछ टूल्स के बारे में आपको समझाने वाला हूँ और जो इसके अंदर जो ट्रैकर है उस ट्रैकर को हम किस तरीके से यूज़ करते हैं वो भी मैं आज आपको समझाने वाला हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो मेरे पास आज यहाँ पर मैंने चार ये फुटेज है। एक मेरे पास ये DJI की फुटेज है और यहाँ पर ये मेरे पास कैनन आई थिंक 80D की फुटेज है, ये वाली जो आप देख पा रहे हो। और ये है मेरे पास Blackmagic 6K की फुटेज और ये है मेरे पास DJI ऑस्मो की। ओके, तो ये मेरे पास ड्रोन की फुटेज है, ये मेरे पास DJI के ऑस्मो की फुटेज है और ये है मेरे पास Blackmagic 6K और ये है कैनन 80D की। ठीक है, सो, बाकी सारी रॉ है। ये वाली जो है फुटेज आप देख रहे हो ये स्टैंडर्ड मोड पे है। तो बेसिकली मैं आज आपको थोड़ा बहुत कलर करेक्शन करूंगा और OPEN FX टूल के बारे में बताऊंगा कि इनको किस तरीके से यूज़ करते हैं, आप अपनी वीडियोज़ में इसको किस तरीके से अप्लाई कर सकते हो। तो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, कलर टैब में जाते हैं। तो सबसे पहले ये मेरे पास DJI की फुटेज है, इसको पहले मैं सबसे पहले ग्रेड करूंगा। तो मैं ऑलमोस्ट छोटा मोटा इस पर ग्रेड कर लेता हूँ, लाइक थोड़ा सा सेचुरेशन कर लेता हूँ, ओके, थोड़ा सा कंट्रास्ट लिटिल बिट, ओके, थोड़ा सा कलर बूस्ट, ओके, और थोड़ा सा गेन, ओके, थोड़ा सा कलर को बैलेंस कर लेता हूँ, ब्लू और रेड, और थोड़ा सा डार्क पॉइंट को नीचे की तरफ कर लेता हूँ, लाइक बूम, थोड़ा सा डार्क और थोड़ा सा शेडो गेन को अप। ठीक है, तो मैंने आप देखोगे मैंने लिटिल बिट इसको कलर करेक्शन किया है। बेसिकली आज हम जो बात करने वाले हैं OPEN FX टूल की बात करने वाले हैं। तो बेसिकली सबसे पहला जो टूल मैं यूज़ करने वाला हूँ, इसमें मैं यूज़ करने वाला हूँ लेंस फ्लेयर, कि जो है लेंस फ्लेयर को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, तो उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आप ओपन इफेक्ट टूल के अंदर जाना है और यहाँ पर आपको इफेक्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर सर्च का ऑप्शन है, अदरवाइज यहाँ पर काफ़ी सारे टूल्स हैं, 80 70 के आसपास टूल्स होंगे और कुछ अपग्रेड भी होंगे। तो मैं इसमें से कुछ टूल्स का आपको बताने वाला हूँ और कुछ के बारे में आपको बता चुका हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर सर्च का थोड़ा सा मैं स्काई को और ठीक कर लेता हूँ, यहाँ पर राइट क्लिक करके। तो सबसे पहले मैं स्काई को थोड़ा सा जो है मैं थोड़ा एस के थ्रू, एस का मैं अगला वीडियो लेके आऊँगा, इसको आपको पूरा एक्सप्लेन करूँगा कि एस को किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो फिलहाल मैं आपको छोटा सा बस एक डेमो दे देता हूँ कि आप किस तरीके से इसको करोगे, लाइक बूम।
लाइक वो, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको एस में जाके थोड़ा सा डी नॉइस, तो जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं सिर्फ हम उसी बात करेंगे, लाइक बूम, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इसका जो टोन है उसके गेन को बढ़ा देता हूँ। लाइक मेरे को कुछ इस तरीके का स्काई चाहिए, मतलब थोड़ा सा रेडिश टाइप का जो होता है ना, इस तरीके का, ठीक है। तो बेसिकली आज हम क्या क्रिएट करने वाले हैं, आज यहाँ पर हम एक सन क्रिएट करेंगे कि लेंस फ्लेयर को यूज़ करके हम किस तरीके का सन क्रिएट कर सकते हैं, मतलब एक रियलिस्टिक लगे वैसी फील क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर आप लेंस फ्लेयर सर्च करोगे, L E N N S lens flare, ठीक है। तो यहाँ पे एक मैं add note add serial node add करता हूँ। जिसको नोट्स के बारे में नहीं पता वो मेरी पुरानी वाली वीडियो देख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक सीरियल नोट डाला, तो आप देखोगे यहाँ पे एक लेंस फ्लेयर जनरेट हुआ है, ठीक है। अब इस लेंस फ्लेयर को हम अलग अलग तरीके से, अलग अलग टेक्निकल तरीके से यूज़ करते हैं। लेंस फ्लेयर को एज अ लेंस फ्लेयर भी आप जनरेट करके लगा सकते हो। इसमें काफ़ी तरीके के लेंस फ्लेयर हैं, जैसे कि आप जाओगे यहाँ पे ब्लैक करोगे तो इस तरीके का आपको मिलेगा, एम आर पी करोगे तो कुछ इस तरीके का मिलेगा, ठीक है, और नाइन्टी सेवेंटी स्केप करोगे तो कुछ इस तरीके का मिलेगा, ठीक है। ये जो लेंस फ्लेयर है एनामॉर्फिक लेंस फ्लेयर आपको मिलता है कि एनामॉर्फिक लेंस फ्लेयर जो होते हैं, अगर आपको अपनी वीडियोस में करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर इसकी कुछ पोजीशन मिलती है आपको कि आपको इसकी पोजीशन लेफ्ट राइट रखनी है, या इसका अपर्चर पॉइंट आपको क्या रखना है, मतलब कि अपर्चर आपको कम ज़्यादा आपको क्या करना है उसके अकॉर्डिंग आप रख सकते हो। यहाँ पे इसका कलर भी चेंज कर सकते हो आप, जो भी आपको कलर करना है, लाइक मेरे को ग्रीन करना है, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसको क्लियर साइज को चेंज कर सकते हो कि जिस तरीके का आपको क्लियर होगा। तो यहाँ पर ये सारी सेटिंग्स हैं, इसको आप यूज़ कर सकते हो अपनी वीडियो के अंदर। तो फिलहाल हम यहाँ पे एक सन क्रिएट करने वाले हैं। जैसे कि मैंने ये स्काई पे जो कलर है वो थोड़ा सा वार्म टाइप का फील किया हुआ है। ये आई थिंक आठ नौ बजे के आसपास का शॉट है, तो लाइटिंग कंडीशन यहाँ पे ठीक थी, ये थोड़ा बाहर का शूट है। तो आ, मैं इसको रीसेट करता हूँ और यहाँ से लेंस फ्लेयर को ड्रॉप करता हूँ, ठीक है। तो मैं लेंस फ्लेयर मैंने ड्रॉप करा, यहाँ पर आपको सेटिंग्स देख रहे होगे लेंस फ्लेयर की। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर सारी सेटिंग्स को पहले ऑन करता हूँ, अपर्चर, ठीक है, एलिमेंट्स, ओके, और ये लास्ट में ग्लोबल। तो आप यहाँ पे कुछ सेटिंग्स देख पा रहे हो, तो आप किसी भी तरीके का जो लेंस फ्लेयर है वो ले सकते हो। मतलब कि जैसे मानो मुझे ये लेना है तो आप इस तरीके का कोई भी पिक कर सकते हो, मैं डिफ़ॉल्ट ही रखता हूँ। अब यहाँ पर आप इसकी सेटिंग देख पा रहे होगे, ग्लोबल करेक्शन, ठीक है, ग्लोबल करेक्शन जिसे क्लिक करते आओगे सारी ओपन होती रहेंगी। तो सबसे पहले मैं इस पर ग्लोबल इसको थोड़ा बड़ा करता हूँ, ओके, और एनामॉर्फिक करना है तो इसको एनिमॉर्फिक, एनामॉर्फिक का क्या है गाइस कि एनामॉर्फिक लेंसेज भी आते हैं जिनको हम यूज़ करते हैं, तो उस तरीके के जो आप यूज़ करना चाहो तो उसको भी कर सकते हो। जैसे लेंस एनामॉर्फिक लेंसेज के बारे में आपने सुना होगा, आपको अगर आप सिनेमा लाइन से हो तो, तो उस तरीके का लेंस फिल्म भी आप यूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मेरा जो ये आप देखोगे एक स्टार की रेंज में है, तो फिलहाल मैं यहाँ पे थोड़ा सा ग्लोबल डिफ्यूज़ को बढ़ाता हूँ, लाइक बूम, ताकि मैं इसको थोड़ा क्रिएट कर सकूँ। और मैं इसकी पोजीशन यहाँ पे करता हूँ और मैं थोड़ा सा इसके स्केल को बढ़ाता हूँ, थोड़ा ब्राइटनेस बढ़ानी हो तो यहाँ से आप ब्राइटनेस को बढ़ा सकते हो, ओके। अब यहाँ से थोड़ा सैचुरेशन बढ़ाना तो अपने अकॉर्डिंग आप सैचुरेशन रख सकते हो, अपने सीन के अकॉर्डिंग जो भी आपका सीन होगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं थोड़ा जूम करता हूँ, ओके।
पोजीशन को आप जिधर रखनी है आप उधर इसकी पोजीशन कर सकते हो। तो मैं इसका थोड़ा सा जो ग्लो स्केल है वो थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, लाइक बूम, ओके। और अगर आपको इसको थोड़ा सा इस तरीके से करना है तो आप पूरा इसको, मैंने इसको पूरा सर्कल टाइप में बना दिया है ताकि थोड़ा क्रिएट हो, और थोड़ी ब्राइटनेस को थोड़ा सा हल्का सा कम करता हूँ, लाइक बूम, ठीक है। और थोड़ा सा सेचुरेशन को थोड़ा कम करता हूँ, और कलर को भी मैं पिक कर लेता हूँ कि कोई ठीक सा कलर मुझे थोड़ा सा मिले, मतलब कि थोड़ा रेडिश टाइप की टोन रहे, कुछ इस टाइप की मेरी टोन है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा इस टाइप का सिलेक्ट करता हूँ। तो इस तरीके से आप इसका अपर्चर ब्लेंड्स को ठीक कर सकते हो, लाइक बूम, आप इसकी इस तरीके से चेंजेस कर सकते हो इसमें कुछ, और यहाँ से एंगल को भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से इसको चेंज करोगे, बाकी नीचे अगर आपको जिस फील्ड में चाहिए उस फील्ड में मिलेगा, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आप किस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हो। तो ग्लियर कलर जो थोड़ा सा मैं चेंज कर देता हूँ, लाइक बूम, ठीक है। तो अब मैं इसकी पोजीशन जो है वो सेट करता हूँ यहाँ पर, लाइक मानो मैंने यहाँ पर इसको सेट कर दिया। बाकी इस पर थोड़ा सा कलर करेक्शन करोगे आप, ऐड करोगे तो अपने अकॉर्डिंग आपको रिजल्ट आ जाएगा। आ, मैं थोड़ा और इसको ठीक करता हूँ, लाइक थोड़ा सा ब्राइटनेस और थोड़ा सा ग्लोबल सैचुरेशन थोड़ा कम करता हूँ और थोड़ा हल्की सी रखता हूँ, और यहाँ पे कलराइज्ड रिजल्ट को थोड़ा सा रखता हूँ, ठीक है। तो आप देखोगे हमने जो है वो यहाँ पर सन लगा लिया। अब बेसिकली क्या है, मैं इसको प्ले करता हूँ तो आप देखोगे कि सन हमारा लग तो गया है, बट बेसिकली क्या है, इसको हमें ट्रैक भी कराना होता है ताकि ये जो हमारे कैमरा की मूवमेंट है उसके साथ पूरा प्रॉपर तरीके से ट्रैक हो। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, मैं इसको यहाँ से सेट कर देता हूँ यहाँ पर, ओके। तो यहाँ पर आपको एक ट्रैकर का ऑप्शन दिख रहा होगा, लाइक ये ट्रैकर का ऑप्शन है, ओके। तो इसमें ये ट्रैकर पॉइंट्स है, बैकवर्ड फॉरवर्ड इन सारी चीज़ों के। और यहाँ पर आप देखोगे कि कैमरा ठीक स्टेबलाइजेशन का, यहाँ पे देखोगे एफएक्स लिखा हुआ है, आपको इस एफएक्स टूल पर जाना है, ओके। एफएक्स टूल पर जाने के बाद आपको यहाँ पर एक डॉट दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे मैं इसको डिमांड डी कर देता हूँ, ओके। एफएक्स टूल पर जाके आपको यहाँ पर क्लिक करना है, लाइक बूम। तो आप देखोगे यहाँ पर, मैं थोड़ा जूम करता हूँ, एक यहाँ पर ट्रैकर जनरेट हुआ है, लाइक बूम। तो ये ट्रैकर है, इस ट्रैकर को हमको ट्रैक कराना पड़ेगा। जैसे कि आप अगर वीएफएक्स करते हो उस लाइन से हो तो आपको ट्रैकिंग का मतलब पता होगा, और जिसको नहीं पता वो हमारे पुराने एपिसोड जो चल रहे हैं फ्यूजन के, उसमें बहुत ट्रैकिंग यूज़ करी है मैंने, one point tracking, planet tracker, three tracker, ये सारे ट्रैकर हैं। तो सेम ये भी एक ट्रैकर है कि जो हमारी मूवमेंट आएगी, मतलब जो ड्रोन की जो मूवमेंट आई है उसके साथ हमारा जो सन है वो भी उस उसकी जो मोशन है उसको पकड़े, कैच करे बेसिकली, और उसकी इन्फॉर्मेशन उसमें डालते हैं। तो बेसिकली क्या है कि जहाँ पर कॉन्ट्रास्ट अच्छा है आप इस ट्रैकर पॉइंट को वहाँ पर लगा सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर लगा देता हूँ जूम करके, इस ट्रैकर पॉइंट को इस तरफ लगा देता हूँ, लाइक बूम। और मैं यहाँ से इस पर ट्रैक फॉरवर्ड और बैकवर्ड पे क्लिक कर दूंगा। ये जो बटन है इस पर आप क्लिक करोगे, बैकवर्ड और फॉरवर्ड दोनों का है, तो आप देखोगे बैकवर्ड और फॉरवर्ड। तो आप देखोगे कि ये जो है हमारा, आप ध्यान से देखोगे ये जहाँ पे पॉइंट जो है स्टिक हो गया है बेसिकली, तो जो हमारा सन है वो इस तरीके से बिल्कुल स्टिक हो चुका है। तो आप देखोगे कि हमारे जो, अब आप देख रहे हो हमारे जो कैमरा की मूवमेंट है उसके साथ हमारा जो सन है वो मूव कर रहा है। अगर मैं इसको रीसेट करूँ तो आप देखोगे ये वहीं के वहीं है, मतलब कि अभी आप देख पा रहे हो अपने सन को। अगर आप फुटेज पे, मैं आपको कमांड एफ करके दिखाता हूँ, तो आप देख पा रहे हो जो हमारा सन है, जैसे कि हमारी जो मूवमेंट हो रही है तो उसके साथ हमारा जो सन है वो मूव नहीं कर रहा है, बेसिकली स्टिक है। तो आप देखिए कंप्यूटर स्क्रीन पर एक दो बार प्ले करता हूँ तो आप देख पा रहे हो वो स्टिक है वहीं पर, उसके अंदर कोई मूवमेंट नहीं है, जैसे कि ड्रोन आगे जा रहा है। तो सेम अभी मैं इसको कमांड जेड करता हूँ तो आप देखोगे इसकी पोजीशन जो है, मतलब कि कमांड एफ, यहाँ पर आप देखोगे एक ट्रैकर पॉइंट ऐड हो चुका है, कमांड डी, यहाँ पर आप देखोगे ट्रैकर पॉइंट ऐड हो चुका है। अभी मैं इसको कमांड एफ करता हूँ तो अभी आप देखोगे कि जो सन है वो हमारी फुटेज के साथ मूव कर रहा है, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो, अगर आप देख पा रहे हो तो ठीक है। तो आप देख रहे हो हमने जो इन्फॉर्मेशन थी ट्रैक की, मतलब कि वो हमने बिल्कुल ट्रैक करा दिया ताकि एकदम रियलिस्टिक और एकदम रियलिस्टिक फील लगे। तो आई होप आपको समझ में आया हो कि जो ट्रैकर है और लेंस फिलर आप किस तरीके से कोई भी सन या कोई भी चीज़ अगर क्रिएट करनी है, और भी बहुत सारी चीज़ें आप क्रिएट कर सकते हो, लेंस फिलर भी क्रिएट कर सकते हो इससे। एक इसमें लेंस फिलर है, अगर आप उसकी पोजिशन ठीक करोगे तो थोड़ा ग्लेयर्स टाइप का इफेक्ट आता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ, पोजिशन को आप जिधर भी कर लोगे, जैसे आप देखोगे, अगर आप देख पा रहे हो तो मैं यहाँ पे मूव कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप देखोगे तो एक ग्लेयर जनरेट हो रहा है, लाइक बूम, ये देख रहे हो आप, ये जो ग्लेयर है यहाँ पर एक लाइट। तो इस तरीके के इस लाइट को अगर चाहिए तो आप थोड़ा सा एडजस्ट करके इसकी लाइट को भी एडजस्टमेंट कर सकते हो। तो वी सपोज मैंने इतना किया और मैंने ट्रैक करा तो आप देखोगे मेरा जो ट्रैकिंग है वो ट्रैकिंग डेटा है, मतलब कि ये जो ट्रैकर है ये प्रॉपर ट्रैक हो चुका है। तो आई होप आपको समझ में आया हो कि जैसे कोई सन वगैरह लगाना तो आप किस तरीके से इसको बना सकते हो। और मेन ये है जैसे कि मैंने इस पर लिटिल बिट कलर करेक्शन किया है, तो जो मैंने इस पर लुक दिया है वो थोड़ी सी वार्म टाइप का स्काई किया है, ताकि जो सन है, अगर सन मैंने लगाया है तो सन जो फील देता है थोड़ा सा वार्म कलर का जो फील देता है, जैसे भी टोन चाहिए आपको उस तरीके से अपना लेंस फिलर लगाओगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो तो उसी तरीके से मैंने यहाँ पे सन जनरेट किया हुआ है और यहाँ पर मैंने इस क्लिप को अकॉर्डिंग टू सिचुएशन कलर किया हुआ है। बाकी थोड़ा सा अगर आपको कलर एडजस्ट करना है तो एस एल व्हील में जाके आप यहाँ पे अपने कलर्स को भी एडजस्ट कर सकते हो, लाइक बूम लाइक बूम, जो भी आपको रखना है तो आप अपने सीन के अकॉर्डिंग इस सीन को रख सकते हो, जैसे कि कोई भी टोन। तो जैसे मैंने ये रखा तो आई होप आपको ये समझ में आया हो कि लेंस फिलर को किस तरीके से यूज़ करते हैं। बाकी और भी सेटिंग्स है, थोड़ा थोड़ा एक्सपेरिमेंट करोगे तो आप समझ जाओगे। बाकी इसमें जो नेक्स्ट टूल है, जो नेक्स्ट शॉट है वो है हमारा ये शॉट, इसको हम बाद में करेंगे, फिलहाल हम इसको करते हैं, यहाँ इसको करते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि इस टूल पे आप देखो, मैं इस पर भी थोड़ा सा कलर करेक्शन करता हूँ लिटिल बिट, मतलब कि थोड़ा सा गेन करके, ठीक है, और थोड़ा सा गामा लिटिल बिट, बस इतना ही, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम यूज़ करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं लाइट रेस। फिर रेस को किस तरीके से क्रिएट करते हैं, तो रेस का क्या है एक, वैसे अगर आपको ये वीडियो देखना है तो काउंटडाउन म्यूजिक वीडियो है, आप जाके इसको देख सकते हो। ये पूरा वीडियो डीजेआई ऑस्मो से हमने शूट किया हुआ है, आठ बिट फुटेज है, ज़्यादा कलर करेक्शन ज़्यादा अगर आपको देख रहा है तो वीडियो वहाँ देख के पता चल जाएगा कि डिपेंड करता है कि फुटेज क्या है। तो लेंस फिलर को हमें किस तरीके से यूज़ करना है, जैसे इस फुटेज में जैसे हमने यहाँ पर आप देखोगे एक सन की लाइट भी क्रिएट हो रही है, मतलब कि हमने सन को बेसिकली यूज़ किया हुआ है, जो रियलिस्टिक सन था वो डायरेक्ट पेड़ों के बीच में से आके एक फेस पे थोड़ा वार्म सा फील दे रहा होगा, आप देख पा रहे हो यहाँ पे। तो ये रियलिस्टिक सन है, यहाँ पर कोई लाइटिंग कंडीशन नहीं है, ठीक है। बस ये है कि हमने जो ये शूट किया था, शूट के टाइम पर ये चीज़ ध्यान रखी थी कि जो शूट की टाइमिंग थी वो हमारी मॉर्निंग की थी, मतलब अर्ली मॉर्निंग, मतलब गोल्डन हार्स बोलते हैं जिनको, ठीक है, गोल्डन टाइम बोलते हैं फिल्म लाइन में। तो बेसिकली मेरे को लेंस फ्लेयर यहाँ पे सॉरी लाइट रेज जनरेट करना है, तो मैं यहाँ पे लाइट रेज जनरेट करता हूँ, L I G S T light rays. मैं लाइट रेज को जैसे यहाँ पे ड्रैग कराऊंगा तो आप देखोगे, पहले मैं एक नोट सीरियल नोट क्रिएट कर लेता हूँ, और जैसे मैं लाइट रेज डालूंगा तो लाइट रेज का क्या रोल है, आप जैसे ही मैं इस पर ड्रैग करूंगा आप देखोगे तो यहाँ पर कुछ रेज जनरेट होती है ताकि वो रियलिस्टिक लगे कि कुछ रेज वहां से आ रही है। आप इसको किसी भी कंडीशन में, कोई भी लाइट है उस पर आप यूज़ कर सकते हो। फिलहाल मैंने इस फुटेज को लिया है, यहाँ से आप इसको थ्रेशोल्ड को चेंज कर सकते हो, लाइक बूम, कितनी आपको रेज चाहिए अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, कितनी आपको रेज चाहिए। और यहाँ से आप फाइनल इमेज को, लाइट रेज को क्रिएट कर सकते हो कि आपको क्या जो रेज है वो क्या किस तरीके की रेज रखनी है, लाइट रेज। और यहाँ पे फाइनल इमेज को भी आप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। बाकी इसमें नीचे एंगल्स आते हैं, आपको क्या एंगल रखना है, मतलब फ्रॉम टू लोकेशन या from to sorry at and angles, तो एंगल्स रख सकते हो। मैं फिलहाल पे फ्रॉम लोकेशन पे चला जाता हूँ। पोजीशन आप चेंज कर सकते हो रेज की, जो भी आपको पोजीशन देनी है, लाइक बूम, मैं थोड़ा सा ये रख लेता हूँ। और लेंथ, लेंथ को आपको चाहिए, जो इसकी लेंथ है, जैसे मैंने लाइट रेज डाला है तो अभी अभी रेज इतने में है, ठीक है, मुझे इसकी लेंथ बढ़ानी है, मतलब कि थोड़ा मैं चाहता हूँ नीचे तक आए। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखोगे इसकी रेज जो है इतनी सी है, मैं ऐसे इसकी लेंथ को बढ़ाता हूँ तो आप देखोगे इसकी लेंथ जनरेट हो रही है, इसकी लेंथ, और यहाँ पे सॉफ्टनेस थोड़ी सी, लाइक बूम, ठीक है। जैसे आप देखोगे कि रेज थोड़ी सी आई है, मैं थोड़ा सा लेंथ को और बढ़ा दूँ, ये according to your scene, according to situation होता है। मैं पूरा कर लेता हूँ इसको फिलहाल के लिए। तो आप देखोगे यहाँ पर जो है वो थोड़ी सी रेज जनरेट हुई है। अब मैं यहाँ पर आप देख पा रहे हो तो मैं कमांड डी करता हूँ तो आप देख पा रहे हो थोड़ी सी रेज हमारी स्काई से थोड़ी सी रेज जनरेट हुई है ताकि थोड़ा रेज का फील होगा अगर आपको रेज वगैरह करनी है। बाकी अलग अलग टेक्निकल से अलग अलग एडिटर्स इसको अलग अलग तरीके से यूज़ करते हैं। और अगर आपको यहाँ पे रेज का ब्राइटनेस करनी हो तो आप यहाँ से रेज की ब्राइटनेस कर सकते हो, लाइक बूम। और यहाँ से अगर कलर चेंज करना है तो आप रेज का कलर भी चेंज कर सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने थोड़ा ब्लूइश टाइप का फील रखता हूँ, थोड़ा ट्री है तो थोड़ा सा ये फील। तो आप देखोगे यहाँ पर जो मैंने रेज है, आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर रेज जो है वो ब्लू टाइप की रेज आ रही है। बाकी हालांकि आप इसको रियल यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर रेज जनरेट हो रही है, लाइक बूम, आप देख पा रहे हो। मैं कमांड एफ करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ से रेज पूरी जनरेट हो रही है। लाइक कमांड डी करूँ तो आप देख पा रहे हो कि ये मैंने रेज जनरेट की है, तो ये बिफोर है और ये आफ्टर है। ओके, तो ऐसे रेज जनरेट कर सकते हो, डिपेंड करता है आपकी सीन की कंडीशन क्या है, आपको किस अकॉर्डिंग जो है वो रेज को जनरेट करना है। तो ये भी एक OPEN FX टूल है। बाकी इसके नीचे आता है कंपोजिट टाइप, तो आपको कंपोजिट टाइप में वही ब्लेंड वगैरह जो भी आपको रखना है, ओवरले, कंपेंड, जैसे स्क्रीन मोड्स आपको मिल जाते हैं, तो आप इसको स्क्रीन मोड के तौर पर भी यूज़ कर सकते हो। नॉर्मल ऐड, ओके, तो ब्लेंड मोड हर सॉफ्टवेयर में होते हैं, तो आप इसको यहाँ पे ब्लेंड मोड भी, ओवरले या कोई भी मोड आप यूज़ कर सकते हो अगर आपको यूज़ करना है तो, ठीक है। और यहाँ से मैं ऐड कर देता हूँ, ओके। बाकी इसमें नेक्स्ट आता है ग्लोबल ब्लेंड। ग्लोबल ब्लेंड का क्या है कि ओवरऑल ग्लोबल ब्लेंड है, मतलब कि आप इसको ग्लोबल पूरा कर दोगे, आपको कितनी ब्लेंडनेस इसमें रखनी है। तो लाइक मैं फिलहाल बनी रख लेता हूँ जो बाय डिफॉल्ट है। तो ये काम है लेंस, सॉरी लेंस सॉरी ये काम है लाइट रेज का। तो अगर आप ये ओरिजिनल वीडियो देखोगे तो उसमें हमने स्मोक भी क्रिएट किया हुआ है और रेज भी क्रिएट की हुई है, उसमें हमने तरीके से क्रिएट करी हुई है अपने सीन के अकॉर्डिंग। तो जो एक टूल है इसमें वो लाइट रेज का टूल है जो मैंने आपको बताया है। तो कमांड डी, आप देख पा रहे हो कमांड डी और कमांड एफ, ठीक है। कमांड आप कंट्रोल डी दबाओगे तो नोट डिसेबल होता है और दोबारा दबाओगे तो आता है, ठीक है। तो आप देखो रेज हमने जनरेट करी है, मैं शॉर्ट को प्ले करता हूँ तो इस तरीके से जो है वो आप अपनी रेज को जनरेट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट शॉट में जो जाता हूँ वो जाता हूँ मैं अपने इस शॉट पे, ठीक है। यहाँ पर जो मैं यूज़ करने वाला हूँ ये Blackmagic 6K का शॉट है, तो मैं इसको भी लिटिल बिट कलर करेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से आईएसओ चेंज कर सकता हूँ मैं इसका, जैसे कि रॉ फाइल और रॉ फाइल में इसको डिफरेंस नहीं पता, कार्ड में लिंक है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। तो लिटिल बिट मैं इसमें कलर करेक्शन ऐड कर देता हूँ फटाफट से, सैचुरेशन थोड़ा सा, मैं अभी पूरा हाई लेवल का कलर करेक्शन नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल आपको मैं जो टॉपिक है हम उस पर बात करेंगे। कमांड जेड, थोड़ा सा गेन और थोड़ा सा ऑफ साइड को नीचे, ठीक है। तो बेसिकली थोड़ा बहुत मैंने कर लिया है, थोड़ा सा सैचुरेशन कंट्रास्ट वगैरह कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब जो नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं वो हम बात करने वाले हैं फेस रिफाइनमेंट टूल है इसके अंदर, उसके बारे में थोड़ा बात करने वाले हैं। तो यहाँ से आप फेस रिफाइनमेंट टूल को सर्च करोगे, फेस रिफाइनमेंट, आप देखोगे फेस रिफाइनमेंट, आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कराओगे। जैसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप कराओगे यहाँ पर आपको कुछ प्रॉपर्टीज नजर आएंगी, एनालाइज। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना है एनालाइज पे। तो गाइस मेक श्योर एक चीज़ याद रखना कि ये जो OPEN FX टूल है ये जीपीयू पर चलते हैं। एटलीस्ट जो आपके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन है, काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा है कि उनके उसमें चलता नहीं है। एटलीस्ट फोर जी का ग्राफिक कार्ड एंड सोलह G B RAM, I five nine generation, seven generation, ten generation, twelve, जो भी आप चल रही है जनरेशन, टॉप एटलीस्ट चार जी बी ग्राफिक कार्ड होना चाहिए, जी पी यू पे प्रॉपर चलते हैं तो अच्छे तरीके से कर पाएंगे, वरना सिस्टम पे लोड पड़ता है। तो यहाँ से एनालाइज करोगे, जैसे आप एनालाइज करोगे तो आप देखोगे ये फेस को ट्रैक कर रहा है, ओके। तो फेस को ट्रैक करने का ये जैसे ट्रैक करेगा थोड़ा सा टाइम लेगा, ट्रैक करने के बाद मैं इसको प्ले करता हूँ तो आप देख रहे हो इसने जो फेस है उसको अच्छे तरीके से ट्रैक कर लिया है, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो इसने फेस को अच्छे तरीके से ट्रैक कर लिया है। तो अभी आपको करना क्या है, आप यहाँ पर देखोगे स्क्रीन मास्क एंड यहाँ पर जैसे जैसे टेक्सचर्स, ओके, और ग्लोबल ग्रेडिंग, आप पूरा इसका टेक्सचर्स पूरे आते हैं। मैं आपको धीरे धीरे करके एक्सप्लेन करता हूँ इसको। सबसे पहले इंटरनल स्क्रीन को आप करोगे, सॉरी नन को, इंटरनल स्क्रीन है यहाँ पर, सॉरी इसको खोलो आप स्क्रीन यहाँ, ओके। यहाँ पर सबसे पहले आप करोगे इसको, मैं यहाँ से ओपन करता हूँ एडजस्ट को और यहाँ से मैं करता हूँ शो मास्क को ऑन। जैसे आप शो मास्क ऑन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से नजर आएगा, एक मास्क क्रिएट हो जाएगा फेस पर कि आपको क्या करना है। बाकी ये जो सेटिंग्स है आप इसको चेंज कर सकते हो, यूज अल्फा मतलब पूरे में आ, आ गया, यूज इनपुट अल्फा, ओके, अगर यूज करना तो, और इंटरनल स्क्रीन मतलब बेसिकली आपका जो स्क्रीन है वो प्रॉपर जो है वो ट्रैक हो गई है। अब ये वर्क कैसे करता है ये आपको जानना बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो ओवरले को मैं फिलहाल बंद करता हूँ, यहाँ से आप ओवरले को बंद कर दोगे जो ग्रीन फेस को ट्रैक किया है, फिलहाल मैं इसको बंद करता हूँ, लाइक बूम, ठीक है। तो आप यहाँ से देखोगे यहाँ पे शेडो का लेवल आप कम ज़्यादा कर रहे हो, मतलब कि देख रहे हो फेस को ट्रैक कर रहा है प्रॉपर, तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से आप टिंट रेंज को ठीक कर सकते हो, लाइक बूम, और ठीक है आप यहाँ पे टेम्परेचर रेंज को ठीक कर सकते हो, लाइक आपको टेम्परेचर रेंज क्या है अपने अकॉर्डिंग। और यहाँ पे फेस मास्क को आप छोटा बड़ा कर सकते हो, आपका फेस किस अकॉर्डिंग है आप उस फेस को उस तरीके ट्रैक कर सकते हो। और यहाँ पे फेस मास्क की सॉफ्टनेस को आप ठीक कर सकते हो। ये मेन सॉफ्टनेस आपको ठीक करना पड़ेगा ताकि इस पे जो हार्डनेस आ रही है वो हार्डनेस ना आए, तो आप इसको थोड़ा सा सॉफ्ट करोगे, लाइक बूम, आप देख पा रहे हो। तो मैं इसको हल्का सा सॉफ्टनेस दे देता हूँ ताकि ओवरऑल ठीक है, और फेस मास्क को भी एडजस्ट कर लेता हूँ, लाइक बूम, ठीक है। नेक्स्ट इसमें डिनॉइज मास्क, आप थोड़ा सा डिनॉइज भी कर सकते हो अपनी मास्क को, आपको जिस तरीके से डिनॉइज करना आप देख पा रहे हो, ओके, डिनॉइज भी कर सकते हो। और नेक्स्ट है फेस मास्क और सॉरी रिफाइन मास्क, आप रिफाइन मास्क को भी एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इसमें आता है टेक्सचर। टेक्सचर में एक इसमें ब्यूटी ऑटोमेटिक है, स्मूथिंग है, ये है। तो इसको हम क्या करते हैं फिलहाल के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको मैं ऑन मास्क को आप जब अपने फेस के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लोगे उसके बाद मैं इन सारी चीज़ों को इसकी सो स्किन मास्क को हटा देता हूँ। तो मैं सो स्किन मास्क को हटाऊंगा तो आप देखोगे अभी स्मूथनेस को ऑपरेटिंग इसके ऑपरेटिंग मोड को तो अमाउंट को बढ़ाऊंगा तो आप देखोगे अमाउंट से जो है वो थोड़ी सी सॉफ्टनेस आ रही है, अगर आप देख पा रहे हो तो। आ, मैं कमांड थोड़ा जूम करता हूँ और मैं स्क्रीन को थोड़ा बड़ा करता हूँ ताकि आपको एग्जैक्टली समझ में आए। तो जैसा कि मैं अमाउंट को बढ़ा रहा हूँ आप देखोगे कि इसमें सॉफ्टनेस सी थोड़ी सी आ रही है। तो देखोगे आप जैसे कि ये थोड़ा सा आ, मार्कर है यहाँ पर आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे, थोड़ा सा स्क्रीन पे ये जो टोन है ये भी एक तरीके से सॉफ्ट हो जाती है, लाइक बूम, ठीक है। तो बेसिकली सॉफ्ट हो जाती है, स्किन सॉफ्ट हो जाती है। पर ये नहीं है कि कोई भी अगर पिंपल है या कोई भी चीज़ है उसको आप रिमूव कर रहे हैं तो वो मैं आपको अगली वीडियो बता दूंगा कि रिमूव किस तरीके से करते हैं, वो रिमूव भी होते हैं ट्रैकिंग करके। बट इसमें आप सॉफ्टनेस को देखो कि सॉफ्टनेस आप कर सकते हो अकॉर्डिंग टू सीज, ताकि थोड़ी सी स्मूथनेस आए, थोड़ा ग्लो टाइप का है। एक तरीके से आप इस टूल को कह सकते हो कि मेकअप कह सकते हो, मतलब कि जैसे मेकअप होता है ना उस तरीके से आप इस टूल को जो है वो अप्लाई कर सकते हो। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि जैसे जो मेकअप होता है उस तरीके से ये टूल अप्लाई करता है, वो आपको समझ में आएगा जब नीचे हम भी काम करेंगे तो आपको समझ में आएगा। जैसे मैंने इसकी स्मूथनेस को कर दिया और अगर यहाँ पे स्मूथिंग करोगे तो आप देखोगे चेंजेस हुआ था, मैंने देखा आप ये था, अब यहाँ पर देखोगे मैंने इसको और इसका मोड चेंज करा स्मूथिंग, तो थोड़ा स्मूथिंग हुआ। और यहाँ पर ब्यूटी एडवांस, तो beauty advance, okay, beauty advance में कुछ चीज़ें और खुल जाती है। तो जैसे जैसे आप खोलते रहोगे वैसे वैसे सेटिंग्स ओपन होती रहेगी इसकी। जैसे ब्यूटी एडवांस मैंने ऑन करा है, यहाँ पर आप देखोगे ब्यूटी एडवांस, तो आप देखो ब्यूटी एडवांस के और भी खुल गए हैं, टेक्सचर, ठीक है, टेक्सचर क्या रखना है, तो मैं फिलहाल इसी पर रहने वाला हूँ। बाकी आप थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करोगे आप इन चीज़ों को यूज़ करना आ जाएगा, काफ़ी बड़ा टोटल हो जाएगा। तो मैं धीरे धीरे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। बाकी इसमें मैंने एक एपिसोड और बना हुआ है, वहाँ पर जाके भी इसको देख सकते हो।
नेक्स्ट आते हैं इसके स्केल पे कि आपको इसके स्केल क्या रखना है। आप देखोगे स्केल में यहाँ पे आप ध्यान से देख पा रहे हो तो यहाँ चेंजेस आ रहा है। थोड़ा सा मैं स्केल को अगर चेंज कर रहा हूँ तो आप ध्यान से देखना, लाइक बूम की स्मूथनेस रखनी है स्केल को, तो मैं बाय डिफॉल्ट इतना ही रख लेता हूँ। थोड़ा सा मैं स्मूथनेस को, अमाउंट को कम कर देता हूँ। ओके, तो आप देखोगे कि ये थोड़ा लुक आया है। बाकी अब इस पर आता है कलर ग्रेडिंग, नीचे आता है टेक्सचर का कलर ग्रेडिंग। कलर ग्रेडिंग में आप इसका कंट्रास्ट को ठीक कर सकते हो, आप देख पा रहे हो इसके कंट्रास्ट को। यहाँ से मिड टोन को ठीक कर सकते हो, मिड टोन से थोड़ा सा ग्लो डाल सकते हो। ये इसमें एक टूल ब्यूटी और है, ब्यूटी के थ्रू भी आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो, बट ये फेस रिफाइनमेंट का आ, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो यहाँ से आप मिड टोन ऐड कर सकते हो, जितनी भी आपको मिड टोन ऐड करनी है मैं इतनी रख लेता हूँ। फिलहाल समझाने के लिए मैं आपको कर रहा हूँ ये सारी चीज़ें। टिंट आप रख सकते हो जितना आपको टिंट रखना है, मतलब कि रेड इस थोड़ा सा टाइप का आप देखोगे चेंजेस मिल रहे हैं आपको। ओके, नेक्स्ट आप इस पर आता है डिस्पोज शेडोज। आप यहाँ से शेडोज को एडजस्ट कर सकते हो जितनी आपको नहीं, आप देखोगे शेडोज एडजस्ट हो रही है, तो अपने अकॉर्डिंग आप अपने सीन के अकॉर्डिंग रख सकते हो। मैं थोड़ा सा मिड टोन को कलर बूस्ट कर सकते हो, आपको कलर कितना बूस्ट रखना है, मैं मिड टोन को थोड़ा एडजस्ट फाइनली मैं इतना रख लेता हूँ। समझाने के लिए आपको सिर्फ मैं एक इंट्रोड्यूस करवा रहा हूँ कि ये टूल जो है वो वर्क किस तरीके से करता है। नेक्स्ट आता है शाइन रिमूवल। शाइन रिमूवल का क्या है, आप देखोगे कि जो शाइन, जो भी शाइन आया है फेस पे सारा, उस शाइन को आप किस तरीके से जो है वो कम ज़्यादा कर सकते हो। तो शाइन को रिमूवल कर सकते हो आप यहाँ पर, शाइन रिमूवल आप देखोगे। ओके, तो जैसे शाइन ये पूरा यहाँ पर ये जो टेक्सचर है ये हाईलाइट सा आ रहा है यहाँ पर, बहुत अजीब सा लग रहा है, तो आप इसको बिल्कुल शाइन रिमूवल कर सकते हो, लाइक वो, ठीक है, थोड़ा सा रिमूवल। तो इतना आप मेरे को ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ बिफोर आफ्टर में क्या हुआ है। कमांड डी देख, आप देख पा रहे हो कि कितना चेंजेस है, मतलब ह्यूज डिफरेंस है। आप फेस अभी देख पा रहे हो, अब मैं कमांड एफ करता हूँ, ठीक है, आप देख पा रहे हो कमांड डी, ठीक है, मतलब बिफोर एंड आफ्टर। तो ये चेंजेस इसमें आया है, इस टूल के थ्रू आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल मैंने अभी पूरा प्रॉपर तरीके से नहीं किया है, प्रॉपर तरीके से पहले कलर ग्रेडिंग करूंगा, उसके बाद टेक्निकल तरीके से करूंगा, तो इसका और अच्छा मैं रिजल्ट लेकर आता हूँ। फिलहाल मैं आपको बता रहा हूँ कि इसको किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। तो नेक्स्ट आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि जो भी चीज़ आप कर रहे हो उस चीज़ का आपको पता होना चाहिए कि आप बेसिकली ये टूल की ज़रूरत है भी या नहीं है। तो अपने अकॉर्डिंग स्किन पे बेसिकली फेस पे काम कर सकते हो, मतलब कि दो फेस है इसके अंदर, तो दो फेस पे भी आप काम कर सकते हो। तो इस तरीके से नेक्स्ट कमांड एफ करता हूँ और अब मेन जो मैं जाऊँ, मैं जो अब नीचे जाता हूँ, हाँ, अब मेन जो मैं आपको बता रहा हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आप पर्टिकुलर हर पर्सन का मेकअप आप डिजिटली मेकअप ही कर रहे हो, इस तरीके का ये टूल है जो पर्सनली मेरे एक्सपीरियंस है, मैं जो बता रहा हूँ आपको, तो वो अभी कैसे मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे, यहाँ पर आपको eye, lip, blush, forehead, cheek, chin and global. तो ग्लोबल तो ग्लोबल हो गया, मतलब ओवरऑल का, पर फिलहाल eye, lip, blush, foreground, cheek, sorry cheek और चिन। तो ये जो चीज़ है ये क्या है, तो इसमें बेसिकली आप कर क्या सकते हो कि इसमें आप पर्टिकुलर आई है ना, तो आप आई पे रीटचिंग कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं जूम करता हूँ, मैं ओनली आई पे ही जूम करूँगा। ओके, तो आप देखोगे मैं आई को ओपन करता हूँ तो आप देखोगे शार्पन, जैसे आप शार्पन का मोड है तो यहाँ पर आप देखना ये जो आई है ना, आई यहाँ पर आपको जो आई दिखाई दे रही है, जो हमारे अंदर की जो आई है, ठीक है, इस पर शार्पन थोड़ी सी ऐड होगी। जैसे आ, कि आ, किस तरीके से होगी वो आपको बता दूं कि जो अंदर का जो आई है, ये जो पार्ट है, इस पार्ट पे ही शार्पन आएगी, बेसिकली इसी पार्ट पे वर्क करेगा, इसलिए मैंने आई को ही टारगेट किया हुआ है। तो देख लो मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूँ तो आप देखोगे आई, ध्यान से देखो आप कि जो आई है पहले बिफोर ये था, मैं थोड़ा देता हूँ तो आप देखोगे थोड़ी सी शार्पन ऐड हुई है आईज के अंदर। आई होप आपको दिख पा रहा हो यूट्यूब पे ये चीज़। ओके, नेक्स्ट आता है इसकी इसकी ब्राइटनेस आपको कितनी चाहिए। अंदर की जो हमारी जो पुतली होती है, जो भी इस चीज़ को बोलते हैं, यहाँ पर अंदर जो ब्राइटनेस कितनी चाहिए, तो यहाँ से ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, आप देखते हो। ओके, और यहाँ पर है आई लाइट, मतलब आई लाइट मतलब यहाँ पर जो एरिया होता है, मतलब कि आई रिमूवल बोल सकते हैं उसको, जैसे डार्क स्पॉट्स वगैरह होते हैं, तो इसके लिए भी ये टूल होता है। जैसे मैंने बोला ना मेकअप का काम करता है एग्जैक्टली, तो वही है, ये मेकअप का ही काम करता है एक तरीके से। तो आई लाइट पे करता हूँ तो आई पर लाइट पड़ रही है, आप देखोगे लाइट पड़ रही है आई पे, तो अपने अकॉर्डिंग मैं रख लेता हूँ। अब है नीचे आई बैक रिमूवल, तो आप देखोगे आई बैक, तो आप देख रहे हो यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है ये यहाँ पर ये आई बैग, जो हमारे आई बैग होते हैं, इसको आप रिमूव कर सकते हो पर्टिकुलर। बहुत, बहुत सारी टेक्निक है, पर ये एक रियल सिंपल टेक्निक है कि आप इसको सिंपल तरीके से कर सकते हो। तो आप देखोगे यहाँ पर जो है वो आई बैक रिमूवल से आप देखोगे कि क्या था पहले, देखो ये देखो। ओके, तो इस तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। मैं फिलहाल इतना रख लेता हूँ। अब नेक्स्ट आते हैं इसके लिप रीटचिंग पे। तो आप लिप को क्लिक करोगे, मैं आई रीटचिंग को बंद करता हूँ, लिप रीटचिंग खोलता हूँ, ठीक है। तो लिप रीटचिंग पे मैं जाऊँगा लिप्स के पास। तो यहाँ पर आप क्या करोगे कि जो भी लिप्स की शेड है उस पर आप थोड़ी सी रीटचिंग कर सकते हो, मतलब कि जिस भी तरीके, फॉर एग्जाम्पल अभी हम देखते हैं, आप हुई चेंज करोगे तो आप देखोगे, ये देखो आप हुई चेंज कर सकते हो लिप्स की। ओके, आपको दिख रही होगी जिस तरीके आपको रखनी है तो ज़्यादा हो गया है। और यहाँ से आप सैचुरेशन बढ़ा सकते हो थोड़ी सी। मैं यहाँ पे मोस्टली थोड़ा सा सैचुरेशन ऐड करता हूँ, क्योंकि ऑलमोस्ट मेकअप जब होता है तो ऑलमोस्ट लिपस्टिक वगैरह थोड़ी सी लगा के ही रखते हैं गर्ल्स, तो मैं थोड़ा सा सैचुरेशन देता हूँ ताकि वो और ठीक हो जाए। बाकी अगर किसी कंडीशन में कलर भी चेंज करना पड़ रहा है तो वो भी हम कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे थोड़ा सा सैचुरेशन देता हूँ, तो आप देखोगे कि जो आउटपुट है वो क्या है। यहाँ पर आप देखोगे थोड़ा सा लिटिल बिट सैचुरेशन, इतना इनफ है। और यहाँ पे upper lip smoothness, upper lip smoothness से आप क्या होता है वो देख चेक करिए। आप देखो कि अपर लिप्स है जो उसकी स्मूथनेस को आप चेंज कर सकते हो। आप देख रहे हो अपर लिप्स का मतलब है कि फॉर एग्जांपल आपको ये दिख रहा हो, या आप यहाँ पर इस एरिया को देखोगे तो यहाँ पर चेंजेस आ रहा है, ये देखिए।
आप देख पा रहे हो ये ये वाला चेंजेस बहुत छोटा सा चेंजेस है, आई होप आपको दिख रहा हो, ठीक है। ओके, तो ये चेंजेस आप कर सकते हो। नेक्स्ट मैं इसको बंद करता हूँ। नेक्स्ट आता है इसमें ब्लश रीटचिंग, ठीक है। ब्लश रीटचिंग क्या है, ये भी बहुत अच्छा टूल है। आ, हम ब्लश पे जाते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस एरिया पे जो ब्लश होते हैं उस एरिया को हम टारगेट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे थोड़ा सा रेडनेस फील देना है या कोई फील देना है, तो जैसे मैंने बताया ना, ये टूल बहुत पावरफुल टूल है। तो मुझे ये पर्सनली सॉरी, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो टूल है बहुत पावरफुल टूल है, तो इसलिए मेरे को ये टूल काफ़ी पसंद भी है पर्सनली। तो ब्लश पे आप देखोगे मैं ब्लश की हुई चेंज करता हूँ, आप देख पा रहे हो यहाँ पर अगर आपको दिख रहा हो, मैं अगर सैचुरेशन ऐड करूँ थोड़ी सी, तो आप सैचुरेशन आप देख पा रहे हो, देखो चेंजेस हो रहा है हल्का सा, है ना। तो आप यहाँ से हल्का सा चेंजेस कर सकते हो और साइज को भी आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग ब्लश का। तो ये है ब्लश रीटचिंग। और नेक्स्ट इसमें आता है फोर हेड रीटचिंग, मतलब कि फोर हेड रीटचिंग मतलब यहाँ पर भी आप रीटचिंग कर सकते हो। मतलब देख पा रहे हो आप कि कितना पावरफुल टूल है ये, इससे आप क्या क्या चीज़ें कर सकते हो। तो यही है कि DaVinci Resolve की खासियत जो मुझे ये पर्सनली पसंद है। और फोर हेड रीटचिंग में हम फोर हेड पे जाते हैं तो सेम इसमें वही सेम चीज़ मिलती है, हुई सैचुरेशन है स्मूथनेस। मैं थोड़ा सा सैचुरेशन ऐड कर लेता हूँ हल्की सी, या आप अपने सीन के अकॉर्डिंग करना, मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। जैसे आपने मैं फोर हेड, तो सेम आप इस तरीके से इस चीज़ को भी कर सकते हो, स्मूथनेस भी आप इस पर कर सकते हो। नेक्स्ट है इसका चिक रीटचिंग, ठीक है। तो चिक पे आप जो चीक है इस पर भी रीटचिंग कर सकते हो, और सेम सेटिंग्स वही आती है, हुई सैचुरेशन स्मूथ स्मूथ इसमें हुई एंड सैचुरेशन है, तो आप इस पर भी जो है वो रीटचिंग प्रॉपर तरीके से कर सकते हो। तो चीक पे मैं जैसे करके दिखाऊँ आपको, थोड़ी सैचुरेशन बढ़ा के दिखाता हूँ, आप देख पा रहे हो चीक पे जो सैचुरेशन बढ़ गई है, मैं थोड़ा साइड में करता हूँ, ठीक है। ये मैंने ज़्यादा आपको करके इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि एकदम आइडिया लगे कि ये एग्जैक्टली वर्क कहाँ कर रहा है। तो मैं इसको थोड़ा सा कम करता हूँ, लाइक बूम, और थोड़ा सा हुई, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। नेक्स्ट है चिन रीटचिंग, मतलब कि चिन रीटचिंग का मतलब है कि चिन को रीटच आप कर सकते हो। सो है ना बहुत पावरफुल टूल। तो यही इसकी खासियत है कि मैं इसको चिन के पास जाता हूँ और यहाँ पर आप चिन को देखोगे तो ये चिन की सैचुरेशन बढ़ा सकते हो, लाइक बूम, ओके। तो सैचुरेशन हुई आपको मिलता है। आप जो वही मतलब रीटचिंग करनी है ये अकॉर्डिंग टू सीन पता चलता है कि आप क्या चीज़ कर पा रहे हो। और नेक्स्ट इसमें आता है ग्लोबल। ग्लोबल का मतलब है कि ओवरऑल जो आपने जो भी किया है उसकी ग्लोबल एडजस्टमेंट। फॉर एग्जांपल आपने क्या किया है, हम इसको चेक कर लेते हैं, कमांड फिट कर लेते हैं। अब आप देखोगे कि हमने किया क्या है। अब मैं कमांड डी करता हूँ, कमांड डी, तो आप देख पा रहे हो कि कितना डिफरेंस आया। बाकी इसमें मैंने ओवरऑल कलर करेक्शन नहीं किया, जब फोटेज पे ओवरऑल करेक्शन करता हूँ थोड़े से जो हे, मतलब हेयर है इनको थोड़ा ब्लैक करके प्रॉपर तरीके से मतलब पूरा डिटेल निकाल के शॉर्ट की फिर मैं इसको अप्लाई करूँगा तो और अच्छा आउटपुट निकलता है। अब ग्लोबल एडजस्टमेंट में क्या करना है, मैं इसकी थोड़ी सी ग्लोबल एडजस्टमेंट करूँगा, आप देखोगे पूरा सब कुछ चला जाएगा ग्लोबल में। अब ग्लोबल को मैं कम करूँगा ताकि ओवरऑल जो इफेक्ट है वो एक बाउंस हो गया है। अच्छा, तो मैं ओवरऑल मैं थोड़ा सा अभी ज़्यादा था ये, अब मैं इसको थोड़ा सा रख लेता हूँ इतना, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो अभी कमांड डी करता हूँ, तो, तो मैं आपको इसको दिखाता हूँ, मैं इसको थोड़ा सा कमांड एफ करके आपको दिखाता हूँ। कमांड एफ, अब आप देखोगे ये बिफोर था, ये बिफोर था, ये आफ्टर था। ओके, तो आप देखोगे हमने इसमें जो क्या चेंजेस किया है इससे फ़र्क पड़ता है। बाकी ओवरऑल कलर करेक्शन जब सब जगह होगा तो अच्छा आउटपुट निकलेगा। तो देखा आपने, हमने ये जो टूल था इसको यूज़ करके कितना बढ़िया जो फेस पे काम कर सकते हैं वो ये इस टूल की जो है वो खासियत है। तो अभी नेक्स्ट पे हम चलते हैं, कमांड एफ करते हैं, कमांड डी, आप देखोगे बिफोर आफ्टर, तो काफ़ी ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस है। तो बाकी डिपेंड करता है आपकी फुटेज क्या है, आपको क्या आ, करना है, आपकी क्या डिमांड है, तो आप उस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हो अपने सीन के अकॉर्डिंग। हम नेक्स्ट फुटेज देखते हैं कि नेक्स्ट फुटेज में क्या है। नेक्स्ट फुटेज हमारी ये है, ओके, ये स्टैंडर्ड पे शूट है। और नेक्स्ट जो टूल हम अप्लाई करते हैं वो करते हैं, एस से कोई नाम था, halation tool. Okay, halation tool का क्या रूल है, इस पर मैं कोई कलर करेक्शन नहीं कर रहा। हेलिएशन टूल क्या है बेसिकली, जैसे यहाँ पर हमने रेड एंड थोड़ा सा रेड एंड ब्लू टाइप का हमने टोन जो है वो अपने करेक्टर पे डाला हुआ है, तो हेलिएशन टूल उसी पे काम करता है। तो मैं हेलिएशन टूल को यहाँ पे डालता हूँ, ये भी नया ऐड हुआ है, तो आप देखोगे कि ये स्ट्रेंथ को, मतलब आप जो लाइट है, मतलब कि जो रेड की जो लाइट पीछे है उसी पे बेसिकली ये वर्क करता है। और भी अलग अलग तरीके से आप जैसे गामा आप बढ़ाओगे तो आप देखोगे उसी लाइट का जो गामा है वो इंक्रीज हो रहा है। स्ट्रेंथ को यहाँ से आप बढ़ा सकते हो, बाकी आप इसमें सेचुरेशन को बढ़ा सकते हो, आप देख पा रहे हो तो, और यहाँ से स्पेयर कर सकते हो, और यहाँ से आप इसको रिलेटिव स्पीड रेड को कर, कम कर सकते हो। तो आप बेसिकली इसको इस तरीके से जो है वो काम कर सकते हो। सेकेंडरी ग्लो आपको करना है तो स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हो आप, लाइक बूम, आप देख पा रहे हो कि थोड़ा सा ग्लो एडजस्ट हो रहा है, तो आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हो। अगर कलर चेंज करना है तो आप पर्टिकुलर कलर भी चेंज कर सकते हो, गामा अगर कम करना है तो गामा को कम कर सकते हो। फिर तो बेसिकली क्या है कि ये जो टूल है यहाँ पर आप इसको व्यू ग्लो अलोन कर दोगे तो आपको कुछ इस तरीके से नजर आएगा। तो बेसिकली क्या है कि ये जो टूल है ये बेसिकली जो लाइट्स पीछे से आती है, मतलब रेड और ब्लू, उसको आप चेंजेस कर सकते हो, मतलब कितना उसको ग्लो रखना है, कितना इफेक्ट्स आपको देना है एक रियलिस्टिक बनाने के, तो उस पर बेसिकली काम करता है। इसलिए मैंने आरजीबी वाली वीडियोस ही लिया ताकि वो लाइट साइड से पड़े। फिलहाल मैं इसको हटा देता हूँ। रेडियस हाईलाइट छेड़ सकते हो आप, आप देखोगे कि रेडियस हाईलाइट को मैं बिल्कुल लाइट पे ही वर्क हो रहा है, आप देखोगे पीछे जो वॉल है उसी एरिया पे वर्क हो रहा है। ओके, तो उसी को आप इस जैसे यहाँ पर ज़्यादा लाइट आ रही है, मैं इसको थोड़ा कंट्रोल कर लूँगा और थोड़ा सा एस्पेक्ट रेशियो कंट्रोल और थोड़ा सा डिटेल, मेरी डिटेल को आप लॉस करना है लाना है, मैं डिटेल को थोड़ा सा ठीक कर लेता हूँ। और यहाँ पे लास्ट आता है ग्लोबल एडजस्टमेंट। ग्लोबल को खोलोगे आप, नीचे करेंगे यहाँ से क्लिक करके ग्लोबल, नीचे ग्लोबल। तो अब ओवरऑल ग्लोबल एडजस्टमेंट जो आपने किया, आप देखोगे मैंने छोटा सा एडजस्टमेंट किया तो चेंजेस भी आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है। बाकी इसमें और आपको करना है तो आप स्ट्रेंथ को कम ज़्यादा करिए, जो भी आपको रखनी है। मैं लाइक वो मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ, नॉर्मलाइज को ठीक कर लेता हूँ, नॉर्मलाइज मेरे को ये रखना है और थ्रेशोल्ड को चेंज कर लेता हूँ, लाइक बूम, ठीक है। तो यहाँ से मैं यहाँ पे ये हमारे जो यूज टाइमलाइन में आता है ब्लैक मैजिक कौन सा कैमरा है, कौन सा मतलब कि कौन सा कलर स्पेस है बेसिकली, कि कौन से कैमरे का कलर स्पेस है। तो वहाँ पे आप देखोगे प्रोसेसिंग कलर स्पेस जो आप देख पा रहे हो, प्रोसेसिंग कलर स्पेस है कि मतलब कि जिसकी ये फुटेज है उसको उस कलर स्पेस को आप यूज़ कर सकते हो। किस कलर स्पेस, कलर स्पेस क्या है, इससे पहले डीनो से पहले एक वीडियो बनाई थी मैंने, उसमें मैंने कलर स्पेस के बारे में बताया हुआ है।
तो वहाँ पे कलर स्पेस के बारे में जिसको नहीं पता, कार्ड पे लिंक है, वहाँ पे कलर स्पेस के बारे में सीख सकते हो। तो कलर स्पेस क्या है ताकि आपको वहाँ समझ में आए, फिर आप इस चीज़ को समझ जाओगे। तो यहाँ पर कलर स्पेस है, फिलहाल मैं यूज टाइमलाइन ही रखता हूँ। तो आप देखोगे मैंने कमांड डी, तो आप देखोगे बिफोर आफ्टर में जो डिफरेंस है वो ये कुछ डिफरेंस आया है, मैंने जो चेंजेस किए हैं थोड़े से, लाइक बूम, ठीक है। तो अब ये जो चेंजेस मैंने किए हैं लिटिल बिट आपको चेंजेस नज़र आ रहा होगा, अगर नहीं आ रहा तो मैं थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ, यूज टाइमलाइन थ्रेशोल्ड, लाइक अब आपको समझ में आएगा, आप देख पा रहे हो कि ये चेंजेस आया। तो अब मतलब कि मेरा कहना मतलब है कि बेसिकली आप अपने अकॉर्डिंग इसको जो लाइट्स है ऊपर को आपको भी देते हो तो उस पर अपने अकॉर्डिंग इस पर वर्क कर सकते हो। तो यही था इस टूल का यूज़। तो सबसे पहले जो हमने किया था वो हमने सन लगाया है ट्रैक करके, बेसिकली ट्रैक को भी हमने जाना कि ट्रैकर किस तरीके से यूज़ करते हैं। सेकंड में हमने यहाँ पे लेंस फ्लेयर यूज़ किया था, यहाँ पर हमने हेलिएशन इफेक्ट यूज़ किया था ताकि थोड़ा सा दिखे आपको। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाऊँ, लेंस फ्लेयर जो हमने लगाया था, कमांड डी, ये हमारा लेंस फ्लेयर था। और यहाँ पे हेलिएशन इफेक्ट यूज़ किया था हमने, लाइक बूम, आप देख पा रहे हो। और यहाँ पर हमने फेस रिफाइनमेंट टूल यूज़ किया था, like boom, before after face पे। और यहाँ पे हमने रेस को क्रिएट किया था, लाइक अगले शॉट में जाते हैं, यहाँ पर रेस को कमांड डी, तो रेस। तो आई होप गाइस कि आपको समझ में आया हो कि ये जो फोर टूल्स हैं कितने पावरफुल टूल है और आप इस टूल्स को अलग अलग टेक्निकल से अलग अलग तरीके से आप यूज़ कर सकते हो अपनी वीडियोज़ में। तो आज का ट्यूटोरियल थोड़ा बड़ा हो गया है गाइस, पर ये बनाना बनता है। आप वीडियो को पूरा देखिए, उस हिसाब से रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है जिस हिसाब से वीडियो मैं आपके लिए तैयार कर रहा हूँ। बाकी हमारे चैनल पे और भी सीरीज़ आएंगी, काफ़ी अच्छी अच्छी सीरीज़ आएंगी, मतलब पूरी फिल्म मेकिंग आपको सीखने को मिल जाएगी। बस आप थोड़ा सपोर्ट करिए ताकि आपको अच्छा लगे सीखने में और मेरे को भी बहुत अच्छा लगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही गाइस, बस ओपन इफेक्ट्स इफेक्ट के बारे में मुझे आपको बताना था, जो मैंने आज आपको बता दिया कि ओपन इफेक्ट को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हो अपनी वीडियोस के अंदर। और इससे पहले भी दो तीन टूल हम यूज़ कर चुके हैं, बाकी इस पर थोड़ा और एक्सपेरिमेंट करोगे तो आपको और समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से वर्क करते हैं। तो आई होप गाइस कि आपको वीडियो बहुत पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर देना। और अगर वीडियो नहीं पसंद आती तो डिसलाइक कर देना और साथ में आप कमेंट करके मुझे बताते रहना, थोड़ी मोटिवेशन देते रहा करो कि हाँ कुछ समझ में आया है, कुछ समझ नहीं आया है, तो मुझे बताया करो, मैं उसको और ईजी तरीके से क्लियर करूँगा। तो thank you so much guys, bye bye, take care, see you.